5 years hence का मतलब इस वीडियो से जानते हैं। 5 years hence यानी 5 वर्ष बाद या 5 साल आगे। इसके तो एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। 5 years hence I see myself in a senior management role, यानी 5 साल बाद मैं खुद को वरिष्ठ प्रबंधन भूमिका में देखता हूँ। दूसरा example, our plan is to expand our business internationally 5 years hence, यानी हमारी योजना 5 साल बाद अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हमारे व्यापार का विस्तार करने की है। फिर से एक बार देखते हैं, 5 years hence का मतलब होता है 5 वर्ष बाद या 5 साल आगे। उम्मीद करती हूँ आपको ये मतलब समझ आ गया होगा।